नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को Sankashti chaturthi का व्रत रखा जाता है। माघ माह में पड़ने वाली चतुर्थी को सकट चौथ के नाम से जाना जाता है। सकट चौथ को तिलकुट चौथ, संकटा चौथ, माघ चतुर्थी, Sankashti chaturthi आदि नामों से भी जाना जाता है। सकट चौथ का व्रत संतान की लंबी आयु के लिए रखा जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में माघ Sankashti chaturthi कब है, दिन व दिनांक क्या रहेंगी, चतुर्थी की तिथि क्या रहेगी, पूजा की विधि क्या है और चंद्रोदय का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी Sankashti chaturthi और विनायक चतुर्थी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Sankashti chaturthi के दिन व्रती को सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करे और व्रत का संकल्प ले। पूजा घर को अच्छी प्रकार से साफ करे। उसके बाद पूजा स्थल पर लकड़ी की चौकी पर लाल वस्त्र बिछाएं, भगवान गणेश की प्रतिमा या मूर्ति को स्थापित करें। भगवान गणेश का पंचामृत से जलाभिषेक करें। भगवान गणेश को रोली, चंदन, सिंदूर अर्पित करें। इसके पश्चात दुर्वा अर्पित करें और फूल अर्पित करें। गणेश मंत्रों का जाप करें, गणेश चालीसा का पाठ करें, Sankashti chaturthi व्रत की कथा को पढ़े या सुने। भगवान गणेश को भोग लगाएं, मोदक या लड्डुओं का भोग लगाएं। उसके पश्चात भगवान गणेश की आरती करें। शाम के समय चंद्रमा उदय होने पर चंद्रमा की पूजा करें, चंद्रमा को अर्घ दें। उसके पश्चात व्रत का पारण करें। साल 2024 में माघ Sankashti chaturthi 29 जनवरी 2024 दिन सोमवार को है। संकष्टी के दिन चंद्रोदय का समय रहेगा रात के नौ बजकर दस मिनट पर। चतुर्थी तिथि का आरंभ होगा 29 जनवरी की सुबह छह बजकर दस मिनट पर और समाप्ति होगी 30 जनवरी की सुबह आठ बजकर चौवन मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।